हलू फेन्स आज मैं बनाने जा रही हूँ एग रोल एग-balance बनाने के लिए हमें क्या चाहिए है एग-balance बनाने के अंडा चाहिए यह रोटी चाहिए- यह मैदे के रोटी यह मैंने पहले से बना के रखा हुआ है, सलाद में हमें चाहिए खीरा कटा हुआ, बारिक बारिक कटा हुआ, यह हो गया आपका गाजर, जो मैंने बहुत ही बारिक करके काट लिया है, यह है ओनियन, बहुत ही बारिक करके काटा हुआ है, यह है आपकी ग्रेंचिली, ग्रेंचिली दिख रही है, यह है यह मास्टर वाल यह है सेजबन साउस अब हमें कैसे बनानी है यह मैंने पैन में ओयल डाल के रखा हुआ है रात की वजह से विल्कुल दिखाईनी पर लिये विल्कुल काली दिख रही है हमें ऐसे इसमें अंडे डाल देनी है अमलेक बना लेनी है तिसमें नमख डालनी है अर कुछ भी नहीं डालनी है अमलेक बन गई है अब हमें क्या करनी है यह जो हमने रोटी बनाई है यह रोटी को इस ऑनलेक को रख देनी है इस तरह से हमें रख देनी हैं रख के वहमें रोती को भी हल्की हल्की फ्राइ करनी है ओयल के साथ इस तरह से हल्की सी फ्राइ करनी आ अब हम इस तरह से रोटी को आमलीट के साथ उतार लेंगे इसके उपर एक-एक करके सारे सॉस लगाएंगे थोड़ा सा मास्टर सॉस मास्टर सॉस जो है वो ज्यादा नहीं देनी है क्योंकि वह बहुत ज्यादा तीखी होती है अब हमें इसके उपर सलाथ डाल देनी है मैंने खीरा डाल दिया अब मैंने गाज़र डाल दिया अब मैंने ओनियन डाल दिया इस तरह से इसे फोल्ड कर देनी है आपको दिक रहा है इस तरह से इसे फौल्ड करके फिर इसे टिसू में फोल्ड करनी है यह टीशू है टीशू में हमें इस तरह से फोल्ड करनी है फोल्ड करके यह जो पीछे की यह साइड है इसे हमें ऐसे अंदर की यह डाल देनी है फिर यह आपकी एग रोल बन जाएगी ठीक है फ्रेंड्स इस तरह से आप घर में एग रोल बनाएए और सभी को खिलाएए बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए ठीक है थैंक्यू फ्रेंड्स ओके बाई